14 अगस्त 1947 को मुझे ही लगता है कि अगर आपने इतिहास पड़ा है आपको मालू है तो कोई भी इस तारीक को भूल सकता है यही 14 अगस्त वो मन्हूस दिन था वो काला दिन था जिस समय हमने देखा कि भारत की दो टुकडे हो जाते हैं भारत दो भागों में बढ़ जाता है एक पाकिस्तान बन जाता है और एक भारत बन जाता है आप यहां मैब में देख भी सकते हैं देखिए हमारी प्यारा हमारा प्यारा भारत इसमें आप देखेंगे कि आज का भारत आप लोगों को इस तरह से दिखाई देगा समझ रहे हैं लेकिन इससे पहले अगर आप लोग जाएं तो आप देखेंगे कि इस तरह से 1947 पंदरह अगस्ट 1947 के पहले अगर आप भारत को देखें तो पाकिस्तान भी हमारा ही हिस्सा था और जो यहाँ आप लोग बंगला देश देखते हैं न यह भी हमारा ही हिस्सा था लेकिन 15 अगस् कि हजारों साल से हमारे देश में हिंदू हों मुस्लिम हों सिख हों इसाई हों तर कोई भीधरम हो समधाय हो यह अजueprint संफ सब एक रहते थे एक होकोरे हम रोगों ने अपने देखा ये भी कि लड़ाई लड़ी तो उसमें भी सभी का युगदान रहा है। पर चाहे वो किसी भी धर्म का रहा हो। लेकिन लाश्ट में क्या रहा कि सडयन ते कुछ लोगों का रहा और वो सफल हो गया। और वो दो हिस्से में बाटने में भी सखल रहे अगर आप सोची कि आज अगर हमारी एंडर में पाकिस्तान होता या बंगलादेश होता तो आप समझी हम लोग कितने मजबूत होते हैं यहाँ आप देख सकते हैं हम आज यहाँ देखते हैं छोटा सा रास्ता है हमारे प्रियान होते हुए जाते हैं अगर हमारे पास पाकिस्तान होता है तो हम आसानी से यहां से जावी सकते थे कई परियोजनाएं भी हम लोग जाने के लिए आपने देखाए कि चला रहे हैं कि खेर कारण आप से पूंचे जा सकते हैं आपकी चाहें UPSC प्रिलिम्स हो मुख परीक्षा हो या इस्टेट PCS हो इस्टेट PCS मुख परीक्षा हो उनमें इस तरह की कुश्चन साथ ही रहते हैं कि आप 15 अगस्त के आप देखिये 15 अगस्त को आजा दी सुतंदर देवस के रूम में भी तो मनाते हैं अब 14 अगस्त को आप लोग विभाजन विविज का इस्मीती देवस के रूम में भी मनाएंगे तो आपको दो-चार पॉइंट इसके बारे में मालू होना चाहिए कि इसके कारण क्या-क्या रहे हैं समझ रहे हैं भारत पाकिस्तान के बटवारी के कौन-कौन सी कारण उसके लिए जिम्मेदार थे तो इसे हम लोग एक-एक करके देख लेते हैं यहाँ आप देख सकते हैं पूरा भारत अगर आज इस समय अगर भारत पूरा हिस्सा होता हमारे बास बंगलादेश हो या फिर पाकिस्तान हो तो इस तरह रहेगा पहले आपको मालू होना चाहिए कि इस्ट पाकिस्तान हुआ करता था बंगलादेश जो आप जानते हैं कि 1971 में बंगला देश के नाम से एक नया देश बना था आपने देखा होगा कि 1971 में हमारी वो पाकिस्तान की लड़ाई हुई थी भारत पाकिस्तान की इंद्रा गांधी के समय की बात कर रहा हूं है तो इस समय आजा दोकर एक नया बंगला देश आपका बना था पहले ये पाकिस्तान का हिस्सा हुगा करता था तो इसके बारे में हम लोग एक एक करके सभी पॉइंट बता देता हूं आपको तो आप देखेंगे इसमें कि भारत में आप सभी को माल हुए इससे तो मुझे लगता है कि कोई नहीं न कारेगा कि भारत में विभेन धर्मों का एक साथ होना हमारी एकता का पितीक है और आज भी तो आप देखते हैं हो सकता है कि आपको पिधान मंत्री पर भरोसा ना हो आपके नेताओं पर भरोसा ना हो लेकिन आज भी देखते हैं कि हिंदो हो, मुस्लिम हो, सीख हो, ईसाई हो, बौध हो कोई भी समदाय हो, धर्म समदाय हो और आप देखते हैं विभेन ने जाती किस तरह से बटी हुई है विभेन भासाइं बोली जाती है फिर भी हम लोग एक हैं वीवि आप कह सकते हैं कि कई इसलामिक देशों से अच्छी स्थिती में हमारे हम मुस्लिम भी है उन्हें भी कापी अधिकार मिले हुए है आप सब देखिए किसी भी से पूँच लिए भारत के किसी भी नावरिक से वो कहेगा हमें सम्मीधान पर भरोसा है और कहा जाता है कि भारत में संपदाइक तक बीज अंग्रेजी सरकार नहीं बोया था और आज भी आप लोग देखते हैं कि ऐसे कई आपको नेता मिल जाएंगे चाहे हिंदूओं में हो है या किसी भी धरम हो, मुस्लिम में हो हो कि इस तरह का सडेंद करते रहते हैं धरमों को आपस में लडाते रहते हैं और इसी तरह का आप देखेंगे आजादी के पहले भी कुछ सडेंद कारी तत्त थे फिर चाहे वो नेताओं की रूम में रहे हों या फिर अंग्रेजियों की रूम में रहे हों प्रोफेसर अब्दूल मस्जित खान ने इसके अनेक प्रमाड अपनी पुस्तक Communism in India It's Original and Growth में दिये हैं इस पुस्तक को भी याद रख सकते हैं आप लोग कहीं आंसर लिख रहे हों तो आप लोग वहाँ भी इस पुस्तक का भी हुलेग कर सकते हैं 1947 में आप देखेंगे भारत की विभाजन का सबसे प्रमुक कारण अंग्रेजियों के सडेंद और Muslim League की संपधायकता की नेती थी और अधिकतर आप भी जानते हैं कि अधिकतर लोग जिन्ना को भी इसके लिए जिम्मेदार ठहरा देते हैं लेकिन आप लोगों को एक पक्ष नहीं देखना है आपको सभी पक्षों को देखकर ही आंसर लिखना होगा बैटे सरकार कापी समय से कॉंग्रेज को एक हिंदो संस्था नाम देकर Muslim League को भड़का रही थी यानि कि जो आप 1885 में कॉंग्रेज की स्थाबना हुई थी ना अंग्रेजों ने इस तरह का दिखाबा सुनू कर दिया कि जो कॉंग्रेज से हिंदों की बाट दिये और Muslimों को डराना एक तरह से उनके अंदर भहे पैदा करना इस तरह का सडेंद किस ने किया अंग्रेजों ना वेटे सरकार की द्वारा पारित किये कि सभी एक्ट संपदाइक्ता पर आधारित रहे थे एक तरह से आप देखी कि अभी भी आप देखते हैं एक धरम को दूसरे धरम से लड़ाने में काफी अद्था के नेतब सफल भी हो जाते हैं तो ये भी अंग्रेजों ने उस समय किया कि आप देखी कि एक धरम को आप लोग कुछ सुविधाय दे दिजे दूसरे धरम को ना दिए अपने आप दोनों धरमों में खाई बढ़ जाएंगी इसलिए आप देखते हैं कि अंग्रेज जो भी एक्ट पारित करते हैं उसमें आप देखते हैं कि मुसलिमों के मद्दान की बात हो चुनाव लड़ने की बात हो इस तरह के आप देखी कि बातें करते रहते थे यानि कि और जान्दार खाई बढ़ाते रहते थे 1947 का भारत विभाजन भारत के अत्यन थी दुख पूर घटना थी और सदियों तक साथ साथ रहने के बाद भी हिंदो मुसल्वान अपने धार्मिक मद्वेदों को मिठा ना सकी और अंग्रेजी सासन ने संपदायक्ता की भावना को निरंतर बढ़ावा दिया और आसन करों की नेती अपना रहे हैं तो यह आल और याद रखी कई लोग क्या करते हैं कि गांधी जी को डारेक्ट जिम्मिदार ठहरा देती हैं कि पाकिस्तान के बटवारे में गांधी जी का हाथ था तो मुझे लगता है कि वह वही लोग हो सकते हैं जो यहां तो University या Facebook University से इतिहास पड़ते हैं यहाँ एक उधारन आपको दे देता हूं माले ये एक परिवार के आप मुखिया हैं उस परिवार में सुबह साम लड़ाई चल वही हैं समझोदा की कोई गुंजायस नहीं है तो आप क्या करेंगे आपके सामने क्या option होगा आप तो यही चाहे गांदे की 1947 तक किस तरह से दंगे हो रहे थी किस तरह से मारकाट चल वही थी और आप देखते हैं गांदी जिने इसे अंत अंत तक सुविकार नहीं किया था उनके पास कोई रास्ता भी नहीं था तो आप लोगों को बड़े ध्यान से पढ़ना होगा और आप लोग जब ब दिखना होगा आपको उसमें कुछ कमियां भी दिखाए देंगी उसमें कुछ अच्छाईयां भी दिखाए देंगी अगर आप लोग कंट्रोल अपने आपको एक जगे फ्री मतलब किसी के पक्ष मिनना देखें तब और वैसे तो आप देखें कि एक पक्ष को अगर आप लोग उसकी भक्ती करने लगते हैं तो उसमें बुराईयाद आपको दिखती ही नहीं है अच्छाईया दिखती रहती हैं खेर छोड़िए अपना काम नहीं है बिभाजन किसी देश की भूमी का नहीं था बलकि वहां रहने वाले समस्त नाग्रेकों की भावना का भी था क्योंकि आप जानते ही कि 1947 के वहले आप देख लीजे हमारे इस्तिती क्या थी हम जहां भी आपने देखा ही कि लड़ते थे तो एक होकर लड़ते थे और यही एक ता अंग्रेजों को उस समय आप देखी कि देखी नहीं जा रही थी और आप देखी कि जहां धरम दूसरे से लड़ता रहे मुझे नहीं लगता है कि वो देश कभी तरक्की कल सकता है इसी में हम लोग उल्जे रहेंगे तो मुझे लगता है एक तायमें ही सब कुछ है और माउंट लॉड माउंट वेटर्न ने भारत आकर यहनवा किया कि कॉंग्रेस एक सहुखत भारत का निर्माड़ और मुसलिम लीग बिभाजन चाहता है कॉंग्रेस और मुसलिम लीग दोनों में समझोता करना संभव नहीं था कॉंग्रेस तो चाह रही थी कि एक भारत रहे कॉंग्रेस की जो पॉलिटीस हैं जो नेता थे वो भी चाह रहे थे कि एक रहे भारत अखंड भारत रहे एक तरह से लेकिन मुस्लिम लीग था ये अब नए एक नए देश की मांग कर रहा था और याब रक्षिस में राजनेतिक स्वार्थ भी छुपा था कुछ निताओं का जिसमें अली जिन्ना साहब का नाम जरीएक जरूर आता है मातमा गांदी दोवारा भारत विभाजन का विरोत किया गया और इसलिए मांट बेटर ने पंडित नहरू और सरदार बल्ला भाइ प्ठेल को पाकिस्तान की स्थापना के लिए स्विगिति पिदान करवाई और नहरू प्ठेल ने बेगुनाहों की हत्या और उन पर हो रही अत्याचारों से अच्छा पाकिस्तान की स्थापना करना ही समझा जिस बात की मैंने भी बात की परिवार को उधारन देकर वही किया पंडिद नहरो और सरदार बल्ला भाई पटेल लें और अंतता आप देखेंगे माउंट वेटन द्वारा दोनों ही सहमती पर आप तुई और 3 जून 1947 को आप सभी जानते हैं कि भारत विभाजन की योजना को पिकासित कर दिया गया जिसे आप लोग माउंट वेटन योजना के नाम से भी जानते हैं तो इससे योजना के वारे में भी याद रखी इससे भी questions आ जाते हैं और आप सभी जानते हैं कि 4 जूलाई 1947 को भारती सुतंता अधिनियम पेज किया था और जिसकी अनुशार 15 अगस्त नुशार 1947 को भारत दो अधी राज्यों यानि कि दो देसों में विभाजित हो गया दोनों ही आप देखें कि उपनिवेस की सम्विधान सभा को बेटे सरकार ने सत्ताप सौप दी और जब तक सम्विधान का निर्माण नहीं हुआ तब तक 1935 के भारत सरकार अधिनियम की अनुशार उपनिवेसों का असासन चला और सम्विधान सभाएं विधान मंडल की रूम में कारिकरती रही और आप देखते हैं कि हमारे सम्विधान पर 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम था इसकी बहुत बड़ी एक तरह से चाप देखी जाएगी सबसे जागा पर वहाओ आपको इसी अधिनियम का देखने को मिलेगा पंजाब और बंगाल में सीमा निर्धारन का काम सीमा अयोग की हवाली कर दिया गया क्योंकि आप देखें कि जब दो देश बटवारा हो रहा होगा तो सीमाओं का अभी तो बटवारा होगा कि यहां से आपकी सीमा है यहां से हमारी सीमा है और इसमें आप देखते हैं जिसके सीमा आयों के अध्यक्ष कुन थी रेड किलिप और इसलिए आप लोग इसे भारत पाकिस्तान को अलग करने वाली रेखा को क्या कहते हैं रेड किलिप रेखा भी कहते हैं और इस तरह आप देखेंगे माउट वेटर ने उजना के द्वारा भारत बिवाजन हुए और सुतंता अदिनियम द्वारा में आजाती मिल जाती है और इसतर पिकार आप देखेंगे अखंड भारत की धार्णा एक मतलब आपके ये सपना ही बन कर रहेगी भारत सुतंद तो हुआ पर इसके लिए उसने एक बड़ी कीमत भी चुकानी पड़ी और कहते हैं ऐसा आप लोग इतियास कि अगर स्पेशल बुक्स पढ़ेंगे तो उसमें साप लिखा हुआ कि उस समय की परिस्तिती बहुत भयांकर थी कोई समझोता रहने का कोई गुझायस ही नहीं रह गई थी अगर आपसे कहीं पूचे कि अगर आपको लिखना हो कि भारत विभाजन के कौन-कौन से कारण थी तो इन कारण को लेख सकते हैं इनका थोड़ा उलेख भी आप लोग कर सकते हैं अपने आंसर में और मैं कहता हूँ आप लोग किसी एक्जाम की तयारी नहीं कर रहे हैं तब भी मुझे लगता है इस तरह की टॉपिक के बारे में आपको मालू तो होना चाहिए तो सबसे पहले आप देखते हैं कि यहां से मुस्लिम लीक की स्थापना और मुस्लिम संपदाइकता यहां से भारत में आप देखें जो एकता थी इसमें दरार पैदा होनी सुरू होती है आप लोग 1905 से आंगी चले जाईए पीछे कॉंग्रेस के गठन के समय तक आप देखी कि हम सब एक थे हमारे दिमाग में ही कोई इस तरह के सवाल ही नहीं था तो इसमें आप देखें कि सिमला पिती निदी मंडल की समय मुस्लिम लीताओ ने एक केंद्रिये मुस्लिम सभा बनाने की सोची और जिसका उतिश किवल मुस 1906 को और आप देखेंगे कि एक कोई संस्था बनती है जो के बाद मुसलिमों के लिए सोचती है तो आप सभी जानते हैं कि दूसरे धरम में जरूर दरार आएगी निदोनों की बीच तो यही हुआ है समय मुसलिम लीक आउदेश और दिरिश्टी कोंट संपदाइकता और उन्हें अंग्रेज अच्छे लगने लगे अंग्रेजाओं का सपोर्ट करने लगे कई जगे सन 1910 के समाप्त होते हुँते मुसलिम लीक की पित्ती किरियाबादी नीती कुछ सिथिल पढ़ गई थी और मुसल्मानों की नई पीडी राष्टी इता की ओर जुकने लगी थी और उसमें राष्टी विचारों का विकास होने लगा था जैसे आपको अभी उधारन देकर एक समझाता हूँ आज आप देखते हैं कई ऐसे मुसलिम लीडर भी मिल जाएंगे कई ऐसे हिंदू लीडर भी मिल जाएंगे जो एक दूसरे धरम को लड़ाने का काम करते हैं और भोटों से मतलभ रहता हैं मैं इसे लिए बोलाँ कई ऐसे मुसलिम नेताओं के बारे मैं भी बता सकता हूँ जो कट्र एक तरसे हिंदू के खिलाब जहरो गलते हैं और कई लिडर भी बता सकता हूँ आप सोचे कि उनने हिंदूं या मुसल्मानों के लीज पार्या क्या है आप देखिए वो लड़ा रहे हैं एक दूसरे धरम को लेकिन आप देखेंगे कुछ समय के बाद हमारी जो पीड़ी होगी नई पीड़ी होगी पड़े लिखे होंगे वो इस बात को समझ जाएंगे फिर से वो एक होना सुरू करतेंगे तो इस स्तिती में यहां भी वही कि जो संगठन बना हुआ था मुसलिम लीग इसमें कुछ नए लोग सामिल होते हैं जो इस बात को समझ चुके थे कि अंग्रेजों की भरती सब कुछ नहीं है और वो भारत की एक तरह से आंदोलन के लिए जुड़ना सुरू हो गये और राष्टी इता दिखाने लगे अधुल कलाम, आजाद मुहम्मद अली जिन्ना और अली बंदूओं आजमल खान, डॉक्टर अंसारी जैसे आदिस मुसलिम नेताओं ने मुसलिम राष्टवाद की उतकर्स करने और संपदाइकता में मत्कूर्ण युगदान रहा फिर आप देखेंगे ऐसा नहीं कि केवल मुसलिम लीग इसके लिए उत्तरदाई थी, आप देखेंगे इसमें कॉंग्रेस भी काफी, कॉंग्रेस का भी काफी आपका युगदान रहा है, कॉंग्रेस का क्या रहा है, कॉंग्रेस की संतुष्टी करन की दुरबल नीती, भारत बेभाजन और पाकिस्तान के भारत, य अनेक आउसरों पर कॉंग्रेस ने अपने सिध्धानतों को तक त्याद दिया था और 1916 का जो लखनव समझोलता होता है इसमें भूल की गई कि जिसके अंतरा कॉंग्रेस ने मुसल्वानों की पितक पितिनित की और उनकी उनको उनकी संख्या जन संख्या से अनपात में विव परिवाई का उधारियन देकर एक तरह से आपको समझाता हूं बहतर समझ में आएगा कि मालेजे कुछ भाई है और आप मतलम मुख्या होसे कुछ सदस हैं उस परिभार में तो आप सोचे कि उसमें कुछ अधिकारों की मांग होती है और उन अधिकारों को आप लोग माल ले कि तो यह ही हुआ कि जो लखनव समझाता हुआ था इस समय आसपास आप देखेंगे कॉंग्रेस ने मुसलिम लीग की कई बातों को मानना सुरू कर दिया तो आप देखेंगे उनकी मन में और अधिकार आने लगी तो यहाँ जैसा भी माना जाता है कॉंग्रेस भी जिम्मेदार है फिर आप देखते हैं कि संपदाइक हिंसा खिलापत अंदोलन और असायूग अंदोलन के समाप्त हो जाने के बाद संपदाइक बिद्रोज की आग बढ़ने लगी और ऐसा माना जाता है कि देखें खिलापत अंदोलन असायूग अंदोलन में जो एकता रही है हिंदू मुसल्मानों में उसके बाद बो कभी देखने को नहीं बिली सन 1921 में मालाबार में हुए मौपला बिद्दों ने हिंदू मुसल्म संपदाइकता को चिंगारी पिदान की और सन 1922 से लेकर 1927 तक हिंदू मुसलिम अब्दरबों ने इतना भयावर रूप धारन कर लिया कि दोनों संपदाइकी एकताकंत होने लगा फूट पढ़ने लगी और मुसल्म लीग धीरे धीरे पितिगामी नेतित की अधिन्ता में चली गी और मसल्मानों की बीच हिंदू राज दिखा कर अपने जड़ी मजबूत पैरम कर दे तो ये आप देखेंगे हिंसा संपदाइक तब का भी कारण रहा है फिर आप देखते हैं पाकिस्तान की माँ डॉक्टर बिजिस कुमार और स्री वास्तों की पुस्तक के अनुसार सन 1930 में सर मुहमत इकवाल मुसलिम लीग का सभाबती बने और उन्होंने अपने भासन में कहा कि मुसलिम हितों की सुरक्षा का एक पिथक राजी की स्थाफना के द्वारा ही संभव हो सकती है तो इस पुस्तक का भी आप लोग उलेक कर सकते हो आँ तो इसमें क्या मतलब ही कि आप देखें कि मुहमत इकवाल मुसलिम लीग के सभाबती बनते हैं एक तरह से अध्यक्च बनते हैं और इन्होंने सिधा सा कह दिया कि आप मुसलिमों की रक्षा या उनके हितों की सुरक्षा उनके अधिकारों की रक्षा इस से हो सकती है कि उन्हें अलग देश बना कर दे दिया जाए तो यहां से आपको साब दिखाई दिराएगी यहां से हवा और तगडी सुरू होती है और एकवाल ने उन सभी मुसल्वान बुद्धी जीवियों को गंबीरता से प्रभावित किया जिन्होंने पाकिस्तान बनाए जाने की मांग कि यह भी पी एकवाल ने पाकिस्तान सब्ध को जनम नहीं दिया था इस बात को याद रखी कई बार आपका वंडे एक जाम में इस तरह का गुश्टन्स पूच लिया है पाकिस्तान सब्ध की बात करें तो इस सरप इथम प्रियोग लंदन में कैमरेज विस विद्ध्याले के एक विद्ध्यारती चौधरी रहमत अली और उनके तीन साथियों ने जनवरी 1933 में पिकासित किये गए चोटी पैमपिलेट आब या फिर कभी नहीं में और दच्चे में हिद्राबाद उत्तर पूर में बंगाल और तीन मुसल्मानी राज्यों को एक संग राज में समलिद करके उसका नाम पाकिस्तान रखने का वीचार ब्यक्त किया था तो इस ब्यक्ति को भी याद रखी और उने दिया था चौदरी रह्मत अली ने क्योंकि ये मैंने देखा है कि MPPSC में साइध प्रेलिम्स में एक बार कुश्चन सा चुका है और भी कई पर इक्छाओं में और सन 1940 में अपने लाहर की अदिविशन में मुसलिम लीग ने इस पश्चता पाकिस्तान की मांग रखी और पाकिस्तान की पिटभूमी का निर्माड परियाप्त समझ से पहले से ही हो चुका था और यही जाके आप देखते हैं कि 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान और भारत की रूमें एक तरह से बिभाजन हो जाता है दो देश बन जाते हैं तो यही कहानी है आपके 14 अगस्त की और इसलिए आप देखते हैं कि बिभाजन विभीश का यानि कि भैंकर एक तरह से आप समझ सकते हैं विवीज का इस मीती दिवस यानि कि इस समय जो भयान गटना रही है उसी की याद में एक तरह से 14 अगस्त को आप लोग मनाएगे और आप सभी जानते ही कि 15 अगस्त 1947 को भारत देश्ट की रूम में हम आते हैं तो भारती सुतंता दिवस भी मना लेते हैं आप लोग 26 नवंबर भी आप लोग देखते हैं और 26 जनवरी 1950 ये तीन डेटें काफी मात्वूर भी है तो 26 नवंबर को आप सभी जाते हैं कि कुछ प्रावधानों के साथ समिधान लागू हुआ था इसलिए 26 नवंबर को आप लोग समिधान दिवस के रूम में मना लेते हैं और 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से आपका समिधान का निर्माड होता है लागू होता है एक तरह से और आप देखेंगे कि आपके जो कई संस्थाओं की स्थाफना भी होती है एक सुतन्त एक तरह से पूरी तरह से गड़ के रूम में गड़तन्त दिवस के रूम में मनाते हैं इसलिए भारत का निर्मार होता है राष्टपती का पदा देखते हैं चलिए तो इसके बारे में भी याद रखिए इस तरह का कोई टॉफिक हुआ करे तो बताय करिए उस पर भी बात करते रहेंगे पंद्र एकस्त पर भी बात करते रहेंगे